चोरी चोरी दिल तेरा चुराएँगे।
तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। मैं ramsahay, आप देख रहे हैं Ram Art Studio. तो दोस्तों 2024 की न्यू डिजाइन आप लोगों के लिए प्रस्तुत है, तो वीडियो में अंत तक बने रहें, स्टेप टू स्टेप आपको हम समझाते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस थर्माकोल में हमने स्केच की मदद से पहले ही डिज़ाइन बना रखा है। अब हमको करना है कटिंग। तो कटिंग करने के लिए ये चाकू का इस्तेमाल करते हैं। देख सकते हैं ये चाकू, ये ब्लेड वाला चाकू है, बनवाना पड़ता है दोस्तों, और नुकीला बनवाना पड़ता ताकि अच्छे से काटा जा सके। और इसको हम पूरी तरह से ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके कटिंग कर लेंगे। इस तरह से, जिस तरह से मैं काट रहा हूँ दोस्तों, इसी तरह से काटना है, खींच के नहीं काटना, नहीं तो ये थर्माकोल बिखर जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ, दिखाते हैं कटिंग करके। तो दोस्तों हमारे थर्माकोल की आउट कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमको बनाना है डिज़ाइन। तो डिज़ाइन कैसे बनाना है, हम एक ब्लेड लेंगे, सेविंग ब्लेड देख सकते हैं, और उसको कैंची की मदद से उसको पहले इस तरह से तोड़ लेते हैं दो टुकड़े में, और उसके बाद फिर कैंची की मदद से एक कोना हम कैंची से उड़ा देंगे ताकि काटने में थर्माकोल में कहीं फंसे ना। इस तरह से देख सकते हैं नोकीला हो चुका है। अब हम इसको, ये जो थर्माकोल में आउटलाइन बनी हुई है हर जगह स्केच से, इसको दोनों तरफ से कटिंग करके निकाल लेना है। और हाँ दोस्तों, जब भी आप कटिंग करें तो दोनों साइड से थोड़ा ब्लेड को टेढ़ा करके कटिंग करें, सीधा कटिंग ना करें। अगर सीधा कटिंग करेंगे तो सीधे अलग हो जाएगा वो। थोड़ा इस तरफ से टेढ़ा करके और थोड़ा इस तरफ से टेढ़ा करके हल्का ही कटिंग करना है कि आर पार क्रॉस ना होने पाए। फिर जो डिज़ाइन बन के तैयार होगी तो दिखाते हैं।
ये देख सकते हैं दोस्तों, ये बीचों बीच का निकल गया है और हमारा थर्माकोल भी अलग नहीं हुआ क्योंकि हमने हल्के से काटा है। और इसी तरह हल्के से आप कटिंग कर सकते हैं। पूरी आउटलाइन जितनी भी लाइनें दिख रही हैं वो पूरी दोनों साइड से कटिंग करके निकाल लीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे थर्माकोल की जो है कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम करेंगे इसमें कलर, तो बने रहिए हमारे साथ, दिखाते हैं आपको कलर करके। तो दोस्तों सबसे पहले हम पीला कलर इस्तेमाल करेंगे। ये देख सकते हैं आउटलाइन में आउटसाइड हम पीला कलर लगा देंगे, हर जगह पीला कलर लगा देंगे। बने रहिए हमारे साथ। और उसके बाद ये देख सकते हैं ऑरेंज कलर, ये ऑरेंज कलर है, इसको अंदर साइड से लगा दिया है। अब ये जो देखने में थोड़ा अच्छा दिखने लगा है। और इस साइड भी वही कलर लगा लेते हैं, इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों।
सो फाइनली दोस्तों हमारा कलर कंप्लीट हो चुका है। अब हम लिखेंगे नाम। तो जो बचा हुआ बेस्ट थर्माकोल होता है उसी में हम इस तरह से लाइन खींच के उसमें नाम लिख लेंगे। और नाम कैसे लिखना है और कैसे चमकीला लगाना है और कैसे कटिंग करना है ये भी दिखाते हैं। हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों चमकीला लगाने के लिए आप इस तरह से पहले लिख लें। आ, हो सके तो आप थोड़ा सा फेविकोल मिला लें कलर में ताकि चमकीला चिपक सके। अगर नहीं मिलाना है तो ये जब हम पेंट लिखते हैं तो ये गीला रहे, सूखने ना पाए। ऐसी हालत में आप जब डालेंगे चमकीला तो पकड़ लेगा और अच्छे से पकड़ लेता है। तो इसलिए अगर आप थर्म वो डाल लेंगे फेविकोल तो और अच्छा पकड़ेगा, नहीं भी डालते फिर भी पकड़ लेता, लेकिन गीला रहना चाहिए। अगर सूख जाएगा तो फिर वो नहीं पकड़ेगा। जैसे मैंने अभी बिना फेविकोल के चिपकाया है, सिर्फ कलर से लिख करके और डायरेक्ट उसमें चमकीला डाल दिया, गीले गीले में तो पकड़ लिया है। और नीचे साइड थोड़ा सा डाल दिया है और ऊपर साइड छोड़ दिया है ताकि डिज़ाइन थोड़ा हट के दिखे। ये देख सकते हैं दोनों नाम लिख चुके हैं और इसमें भी मैं चमकीला डालूंगा। देख दो दोस्तों देख सकते हैं इस तरह से एक साइड हमको डाल लेना है और थोड़ा हिला के और इस तरह से निकाल लेना है। और अब करेंगे कटिंग। तो इस तरह से कटिंग कर लेना। कटिंग तो आप लोगों को बता चुका हूँ मैं। और ये बीच बीच के हिस्से भी हमको इस तरह से चाकू से निकाल लेना है, जहाँ जहाँ निकलने लायक हो और जहाँ कम हो जगह वहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि निकाल लें, लेकिन जहाँ पे ज़्यादा दिखता हो तो वहाँ पर निकाल लेना है। इस तरह से देख सकते हैं। और ये दूसरा नाम भी हम कटिंग कर लेंगे, इस तरह से देख सकते हैं दोस्तों। और ये निकल गया आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसके बीचों बीच कभी निकाल लिया है, ये देख सकते हैं। थोड़ा सा नुक्की ज़्यादा हो गई थी इसलिए उसको भी काट दिया है। और देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा जो नाम है और हार्ट है कंप्लीट हो चुका है। और जो यहाँ पर हैप्पी वेडिंग लिखना है तो इसको लिखते हैं। और लिखने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से दिखता है।
तो दोस्तों हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और एक छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।